दोस्तों आज हम लोग का सफर कुछ ऐसा हुआ कि आज हम लोगों ने पिकनिक का भी मज़े लिया और देखा जाए तो हम लोगों ने ट्रेबल भी किया दोस्तों देखो कैसे लंगूर पेड़ों पे एक टैनी से दूसरे टैनी जा रहे है और दोस्तों जंगल के बीच में ये न जारा देखने लायक है हम लोगों को तो डर लग रहा था कि कहीं कोई तेंदुआ हम लोगों को भी न देख रहा हूँ आप लोगों खोदी देखके अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना ताना जंगल है और फिर हम निकल आए कुछ रोट के किनारे तरफ टहनने के लिए जो कि ये खेट था और मिर को इस हर्याली को देखके रहा नहीं गया तो मैं निकल आए सूट करने के लिए तो मेरी फोटो सूट पूरी होई रही थी कि जब तक मेरा खाना भी वहां हमारी कार में रेडी हो रहा था और ऐसे नजारों को देखते हुए कितना मन को रोमांचिक प्रतित होता है और दोस्तों इतनी हर्याली में जो गर्मी और एक ठंड के बीज का मौसम रहता है यह वही मौसम चल रहा है और ऐसे में गर्मी भी जादा नहीं लगती है और नहीं ठंड जादा लगती है तो कुछ इस प्रकार करना जारा हमारे सामने प्रकृति ने पेस किया है जो की देखने में मन को बहुत भाता है और फिर यह हमारा भाई कुछ खाना लीके बैठ गया हमने सोचा पहले कुछ पेट पूजा कर ली जाए उसके बाद में यहां से आगे बढ़ा जाए जिसमें हमने घर से पुड़ी और आलू की सबजी और टमाटर की चटनी बना के पहले से ही लेके आए थे और फिर मैं खाने के बाद में कुछ टहलते हुए और कुछ ना जा रहे जो की पहाडों का नजारा था और देखिए सड़क के किनारे कितने अच्छे लिप्टिस के बड़े बड़े पेड़ लगे हुए हैं और फिर ये कुछ नजारा जो की साम का था अभी पतज़र का मौसम चल रहा है तो इसमें देखना चारों रापलों की किस पर देखिए प्रकार से पत्ते जड़ रहे हैं और उसकी चर्चरहाट की आवाज मन को कितना प्रसंद करती है और इसी प्रकार में आगे बढ़ता गया क्योंकि मैंने देखा कि कुछ बंदर पेड़ों पे इधर से उधर चलांगे मार रहे थी बिचारे बंदर भी अपना रात का समय गुजारने के लिए कोई यहां वहां पेड़ धोड़ रहे हैं जो की उंचा हुआ और उनको जंगली जानमरों से बचा सके और एक बंदर तो हमें देखते हुए बिलकुल उपर तरफ भाग गया और बस ये साम की तनहाई चार उमर बिखरी हुई और इस तनहाई के साथ मैं हमारी वीडियों को समापती करते हैं धन्यवाद हुआ हुआ है।